लाइफ को भी रुपती नहीं आपका जो मैंड है वो ऐसे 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 भागता है तो प्राब्लम होती है ना सब कुछ छूटने से डरते हैं ना थुद को अराम से ठंडे दिमाग से बैठ करके समझ नहां क्योंकि आपको सिर्फ आप ही समझ सासे क्योंकि अगर ये टाइम निकल गया तो उगाया इसमें एक्सपरिमेंट करके देखो कि सोचने से सब कुछ नहीं किया जा सकता है इमिजियर्टी अलर्ट करो उसको इग्रोर करो इससे जरूरी और कुछ नहीं अगर इस तरह से आपने देख लिया तो आपको एकदम समझ आजाएगा तो अच्छा ये खेल होता है तब मजा आएगा लाइक में जी लेगे अपने आपको बनाओ सकते हो तो कि इससे इंपोर्टन और क्या है लाइक में बताओ आज हम जो भी कुछ है वो अपने एक्शन्स की हुएसे जीने की कोई वज़े भी तो चाहिए ना क्या है पिलीफ ही तो है अगर ही हमको अच्छे से समझ आजे मनला हमारे सारे फंडे क्लियर हो फिर हम आपक्शन ले तो पॉसिबिलिटी क्या है कि यह रिजल्ट अच्छा होगा हमारे ले लिए और और ले लिए कि जो हमारे बिलीफ उसके अक्वाडिंग यह डिसाइड होता है कि हमको कैसा आउटकम मिलेगा उन एक्शन्स का जो एक्शन्स हम ले रहे हैं हम हर चीज को उठा करके पास पर डाव दो अगर चाहो भी तो क्या सब को बदल सकते हैं तो अगर आपने खुद को बदल दिया है पूरी तरह से तो अब आप क्या कर रहे हैं आपको देख करके जो और लोग होगे इसलिए सच को जाता लोग देखते ही यहां तक जाते ही लिए जब आपको दिखे कर आपको क्यों भी एक्शन छोटा नहीं है छोटा बड़ा कुछ नहीं है अज दुनिया तो अब आपकी सोच बड़ी हो जाती है कि बड़ी सोच आ जाती है तभी तो बड़ी एनर्जी चाहिए इस स्टाइम पे कुछ ऐसा है जो हमको समझना बहुत जरूरी है बिना किसी रीजन कि आप पॉजिटिव होते चले जाओगे तो वो नहीं टिकेगा कि पॉजिटिव अक्षिटिव मस्ट बी पाट बाई रीजन अपने एक्षिंस को अप्जर्व करना है अपनी स्ट्रेंज्स को अप्जर्व करना है उसके बेस में अगर आपके अंदर आटिट्यूड है तो वो अच्छा है जब यहां कॉंपिटिशन में जा रहे हो तो आपको अनलेसिस करना होता है कि मेरी क्यापैबिलिटी क्या है इंकम पारिजन तो अदब ही सिर्भ बातों से नहीं होगा सोचने से नहीं होगा बहुत कुछ करना पढ़े है इसको समयदारी बोलते हैं लाइट इसको बोलते हैं यह पॉसिटिव आटिटी अन्शेकिबल पॉसिटिव आटिटी